Hi everyone, welcome to Civils Maestro. आज 14 सितंबर से 17 सितंबर तक का करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। पहली न्यूज़ आइटम ईरान के बारे में है। ईरान ने अभी एससीओ को ज्वाइन करना है। ईरान जो है शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन को अभी ज्वाइन कर लेगा। ये इवेंट जो है ये 23 में, 2023 में जो इंडिया में एससीओ की समिट होगी। आपको पता होगा कि इंडिया जो है उसके पास चेयरमैनशिप होगी एससीओ की, एससीओ की 2023 में। सो 2023 में जो समिट होगी उसमें ईरान फुल फ्लेजेडली एससीओ का मेंबर बन जाएगा। अब आपको पता होगा कि ईरान जो है वो यूएस के थोड़ा एंटी कंट्री है और यूएस ने बहुत सारे सैंक्शंस इंपोज किए हुए हैं ऑलरेडी ईरान के ऊपर। सो उन सैंक्शंस को ओवर कर, कम करने के लिए एक ऑल्टरनेटिव वे ढूंढ रहा है ईरान, तो जिसके चलते उसने एससीओ को में पार्टिसिपेट करने की, एससीओ का मेंबर बनने का बारे में सोचा है। सो 2021 में वैसे तो फॉर्मली ये प्रोसीजर स्टार्ट हो गया था कि ईरान को फुल फ्लेजेड मेंबर बनाना है और उसके अलावा इजिप्ट, कतर और सऊदी अरेबिया जो है इनको डायलॉग पार्टनर बनाना है। सो, ये 2021 में ऑलरेडी हो चुका था और अब फुल फ्लेजेडली इसको मेंबर बना लिया जाएगा 2023 में। बेसिकली अगर बात करें तो एससीओ के मेंबर कंट्रीज़ हैं कौन-कौन? पहले सबसे रशिया और चाइना एक ब्लॉक में, उसके बाद ये चार कंट्रीज जो बीच में आती हैं, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान। ध्यान रखिएगा इसमें तुर्कमेनिस्तान नहीं है, और उसके अलावा इंडिया और पाकिस्तान। सो ये जो है ये परमानेंट कंट्रीज़ हैं, ये परमानेंट मेंबर्स हैं एससीओ के अभी तक। इसके बाद ईरान भी इसमें ऐड हो जाएगा। उसके अलावा स्टार्टिंग में जब फर्स्ट टाइम शंघाई बना था, मतलब ये एक ग्रुपिंग बनी थी, सो इसके इंसेप्शन के टाइम पे पाँच मेंबर से शंघाई फाइव बोला जाता था उनको। सो उस शंघाई फाइव में इंडिया और पाकिस्तान मेंबर्स नहीं थे। उस टाइम पे मेंबर कौन था? चाइना तो था ही, उसके अलावा रशिया भी था। चाइना और रशिया के अलावा कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, ये तीन मेंबर और थे। उसके बाद फिर उसके बाद ऐड किया गया है उज़्बेकिस्तान को, इंडिया को और पाकिस्तान को। ऑब्जर्वर कंट्रीज कौन सी है इसकी? अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। सो ईरान अभी तक ऑब्जर्वर कंट्री था और डायलॉग पार्टनर्स में है अर्मेनिया, अजरबैजान, कंबोडिया, नेपाल, श्रीलंका और टर्की, और उसके बाद ये नई एडिशंस होंगी। सो मैप पे देख लो कि ये मंगोलिया जो है, ये देखो कि ये ऑल्दो बिल्कुल बीच में फॉल करता है रशिया और चाइना के, लेकिन फिर भी ये फुल फ्लेजेड मेंबर नहीं है। यहाँ अफगानिस्तान फुल फ्लेजेड मेंबर नहीं है और ये तुर्कमेनिस्तान है, ये तीनों फुल फ्लेजेड मेंबर नहीं है। उसके अलावा ये जो है ये रशिया, कजाकिस्तान, ये सारे बाकी जो हैं ये इसके फुल फ्लेजेड मेंबर्स हैं। So this was about SCO. इसके अलावा इसकी चेयरमैनशिप जो है वो 2023 में इंडिया के पास होगी। We know Shanghai corporation organisation अब है क्या? ये एक सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ का सिक्योरिटी बॉडी है, सिक्योरिटी बॉडी है जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ ने मिलकर बनाई है और इसको डोमिनेट रशिया और चाइना करते हैं। चाइना और रशिया लेड बॉडी है ये। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। 2001 में शंघाई 5 बना था।
उसके बाद इसकी मेंबरशिप को इंक्रीज़ किया गया था, ठीक है, और 2017 में फाइनली इसकी मेंबरशिप को इंक्रीज़ करके इंडिया और पाकिस्तान को इसमें ऐड किया गया था। और ये क्यों किया है, इंडिया और पाकिस्तान को ऐड करने का एक व्यू ये था कि वेस्टर्न इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए इस एरिया में, सेंट्रल एशिया रीजन में वेस्टर्न इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए इंडिया और पाकिस्तान इसमें ऐड किए गए थे। सो, ये इसमें अब इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है मेनली, सिंस इट्स इंसेप्शन इसने क्या क्या किया है, रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज के ऊपर इसका मेन फोकस रहता है। एक इसकी बॉडी है रैट्स, रीजनल एंटी टेररिज्म, ठीक है, तो रीजनल टेररिज्म को काउंटर करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव है, एथनिक सेपरेटिज्म को टैकल करना है और रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को टैकल करना इसका मेन प्रायोरिटीज में आता है। अभी तक SCO's priority are also included है, also include regional development. तो इन सिक्योरिटी के अलावा, क्योंकि एक सिक्योरिटी बॉडी है तो मेन इसका एम सिक्योरिटी ही है, लेकिन उसके अलावा ये जो है ये डेवलपमेंट के एजेंडा के ऊपर भी काम करता है। एससीओ जो है इसको ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया है यूएनजीए में, ठीक है, यूएनजीए में, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में 2005 में इसको ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया था। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है अरातापुजा बेला युद्ध के बारे में है। सो अरातापुजा बेला युद्ध जो है ये मर्चेंट फैमिली में, केरला में इनका बर्थ हुआ था, एक वेल ऑफ मर्चेंट फैमिली में इनका बर्थ हुआ था, लेकिन इन्होंने अपनी सारी लाइफ जो है वो लोअर स्ट्राटा के लोगों की डेवलपमेंट के लिए, उनकी अपलिफ्टमेंट में उन्होंने उन, उन्होंने लगाई है। उन्होंने मेनली उनका काम क्या था कि उन्होंने चैलेंज किया था अपर कास्ट की डोमिनेंस को, अपर क्लास की जो मोनोपोली थी, ठीक है, सवर्ण बोलते हैं जिसको, सो अपर क्लास की डोमिनेंस को चैलेंज किया था इन्होंने मेन के लिए भी और बेसिकली विमेन के लिए तो किया ही था। इनको morning star of Kerala renaissance बोला जाता है। केरला, केरला का नवयुगकरण जो हुआ था, मतलब जब केरला में बेसिक चेंजेस आए थे, नवयुगकरण हुआ था, मॉडर्नाइजेशन आई थी, मतलब पुरानी टाइम से नए टाइम में केरला ने ट्रांजिशन किया था, तो उसमें इसको, इनको फ्लैग बेरर या फिर मॉर्निंग स्टार उनका बोला जाता है। अरातापुजा जो है उनका मेन रोल था सोशल रिफॉर्म्स को इनिशिएट करने में। सो, इन्होंने दो टेम्पल्स बनाए थे सबसे पहले। सो, इन्होंने जो दो टेम्पल्स बनाए थे, इन्होंने जो दो टेम्पल्स बनाए थे अरातापुजा और थानीर कुमुकोम, यहाँ पे लोअर कास्ट के विमेन मेन सभी को अलाउ किया जाता था, क्योंकि आपको पता होगा कि पहले क्या होता था कि टेम्पल्स में अपर कास्ट के लोगों को अलाउ नहीं किया जाता था। ये जो दो टेम्पल्स थे इनमें गॉड शिवा की पूजा की जाती थी और बहुत सारे मतलब सारी कास्ट के लोग और सारे रिलीजन के लोगों को में इसमें आने को उनको अलाउ किया जाता था। उसके अलावा 1858 में इन्होंने एक अच्ची पुडावा समारंभ, एक स्ट्राइक की थी ये कायाकुलम में, अलापुजा एरिया है जो वहाँ पे। एक्चुअली पता है क्या था, पहले एक सिस्टम होता था कि केरला में जो विमेन है लोअर कास्ट की वो अपर गारमेंट्स नहीं पहन सकती हैं। अगर उनको अपनी बॉडी के अपर साइड में कोई उनको क्लोथ पहनना होता था, अगर वो कोई कपड़ा पहनना चाहती थी तो उनको एक टैक्स देना पड़ता था, ब्रेस्ट टैक्स देना पड़ता था। सो, ये जो अलापुजा है, अराटापुजा है सॉरी, तो इनका मेन रोल ये था कि इन्होंने इसके अगेंस्ट एक मूवमेंट चलाई थी ताकि जो लोअर कास्ट की विमेन हैं उनको भी राइट हो कि वो अपर और लोअर गारमेंट जो है पहन सकें। सो, पहले क्या था कि उनको एक तो उनको अपर गारमेंट नहीं पहनने दिया जाता था, ठीक है, अपनी बॉडी को कवर करने के लिए, और दूसरा उनको नीज से नीचे तक कोई भी गारमेंट पहनना अलाउड नहीं था पब्लिक प्लेसेस में, और अगर ये करना चाहते हैं वो तो उनको एक जो है टैक्स देना पड़ता था। उसके अलावा उनको कोई भी मतलब जैसे एक नोज रिंग होती है या फिर कोई भी गोल्ड के आर्मेंट ऑर्नामेंट्स हैं वो पहनने अलाउड नहीं थे पब्लिक प्लेसेस में। तो अगर वो वो भी ऐसा कुछ पहनना चाहती हैं तो उनको उसके लिए भी टैक्सेशन होती थी या फिर उनको अलाउ ही नहीं किया जाता था। तो इन्होंने जो मुकुत्ती समारंभ, ठीक है, इस नाम की एक स्ट्राइक इसमें भी करवाई थी, ठीक है, कि ताकि इन विमेंस को अलाउ किया जाए वो गोल्ड ऑर्नामेंट्स पहन सकें। सबसे पहला अच्छा ये है आचिपुडावा समारंभ स्ट्राइक जो थी कायकुलम अलापुजा में, ठीक है, ये जो थी ये लोअर गारमेंट के लिए थी। एथाप्पू समारम स्ट्राइक जो थी ये अपर बॉडी क्लॉथ के लिए थी कि अगर उनको ऊपर वाली बॉडी में मतलब अपर बॉडी में कुछ पहनना है, ठीक है, उसके लिए थी। और मुकुत्थी समारंभ जो थी पांडलम में थी, ये गोल्ड ऑर्नामेंट्स के लिए स्ट्राइक करवाई थी। विमेन के अलावा इन्होंने एग्रीकल्चरल लेबर्स के भी लिए भी बहुत काम किया है। उनकी पहली स्ट्राइक जो थी कराक्ष थोजियाली समारम, ये भी इन्होंने कंडक्ट करवाई थी और ये सक्सेसफुल रही थी। ये इनके कुछ हिस्टोरिकल फिगर फोटोग्राफ्स हैं और ये उनके लिए एक मतलब जो मूर्ति बनाई गई है, ठीक है। और इन्होंने पहला कथकली योगम, कथकली आपको पता होगा कि एक क्लासिकल डांस है केरला से, कथकली योगम इन द सेंस कि कथकली को टीच किए जाने वाले स्कूल्स, सो लोअर कास्ट के लोगों के लिए एरिया बेस्ड स्कूल्स बनाए गए थे कथकली के लिए, स्पेशली एजावा एजवाज कम्युनिटी है इसमें केरला में, ठीक है, तो उनके लिए 1861 में इन्होंने ये बनाया था। ये कलारीपट्टू, कलारीपट्टू जो है एक मार्शल आर्ट फॉर्म है केरला की, ठीक है, जिसमें एक स्वॉर्ड और एक डैगर के साथ वो परफॉर्म करते हैं इसको, ठीक है, जैसे पंजाब में गतका होता है तो वैसे ही केरला में कलारीपट्टू है। सो इसमें भी ये काफ़ी मार्शल आर्ट्स में ये काफ़ी निपुण थे, इनकी ये कला काफ़ी अच्छी थी। पानिकर इनको एक टाइटल दिया गया था केरला के, आ, मतलब उस टाइम पे जो त्रावणकोर के किंग थे, त्रावणकोर के राजा थे, उनको उन्होंने इनको टाइटल दिया था पानिकर का। सो इनको फाइनली अपर कास्ट के मेन ने इनको 1874 में 49 ईयर की एज के ऊपर इनको मर्डर कर दिया था। सो ये फर्स्ट मार्टियर बने थे केरला नवयुगकरण, केरला रेनेसांस के। इनको 1869 में रिकॉग्निशन मिली थी, ये पानिकर टाइटल इनको किंग ऑफ त्रावणकोर ने दिया था। 2005 में फिर केरला गवर्नमेंट जो थी उन्होंने एक Arattupuzha Velayudha Panicker research foundation and cultural centre Thiruvananthapuram में इनकी याद में बनाया था। So this was about this great you know leader और we can say. So next news item है बोर्ड ऑफ ट्रेड के बारे में। So union ministry of commerce and industry ने अभी एक फर्स्ट मीटिंग चेयर की थी newly reconstituted board of trade जो बना है। Basically prime minister Narendra Modi ने अपनी जो इंडिपेंडेंस डे की स्पीच थी उसमें बोला था कि अगर हमें 2047 तक डेवलप्ड कंट्रीज, अभी हम डेवलपिंग कंट्री हैं, अगर हमें डेवलप्ड कंट्री बनना है तो हमें अपने एक्सपोर्ट को इंक्रीज करना पड़ेगा। डेवलप्ड कंट्री मतलब जहाँ पे हमारा पर कैपिटा इनकम बहुत अच्छी होगी, पॉवर्टी बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है, और सभी को बेसिक सर्विसेज, बेसिक नीड्स जो है सभी की मीट होंगी।
सो, और हमारा एक्सपोर्ट अच्छा होगा, हमारा जीडीपी अच्छी होगी, ठीक है। तो उस टाइम के आने के लिए हमें एक्सपोर्ट को, को और ज़्यादा इंक्रीज़ करना है। तो इसी ऑब्जेक्टिव में ये बोर्ड ऑफ ट्रेड बनाया गया है और इस बोर्ड ऑफ ट्रेड की मीटिंग हुई है पहले। इसमें क्या किया गया है कि बोर्ड ऑफ ट्रेड की जो मीटिंग हुई थी, हुई है उसमें तीन एजेंडा बेसिकली सेट किए गए। सबसे पहले तो हमें एक्सपोर्ट टारगेट सेटिंग करनी होगी कि हर सेक्टर में कितना अमाउंट किस चीज़ का हम कितना अमाउंट, सपोजिटली जैसे वीट है तो इसका कितना, कितना लाख टन्स, ठीक है, हम एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है, या फिर सेक्टर वाइज पहले उसका सेक्टर वाइज करना है, then उसको होलसम तरीके से कि कितना एक्सपोर्ट होगा। उसके अलावा न्यू फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है इसको अप्लाई करना है। नई फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 2022 से 27 तक जो बनी है इसको लागू करवाना इसके एक मेजर एजेंडाज में था। उसके अलावा strategies and measures to be taken in in order to take forward the domestic manufacturing and export. Domestic manufacturing, make in India को बूस्ट देने के लिए, एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए ये तीसरी चीज़ थी जो इसका एजेंडा था कि क्या स्टेप्स लिए जाने चाहिए। उसके अलावा बोर्ड ऑफ ट्रेड जो है इसको पहले क्या था कि council for trade and development था और उसके साथ promo and, uh, council for trade and development, trade development and promotion, ठीक है, ये एक बॉडी थी और उसके अलावा एक बोर्ड ऑफ ट्रेड था। तो इन दोनों को मर्ज करके 2019 में कॉमन एक नेम दिया था बोर्ड ऑफ ट्रेड का, ठीक है। ये बोर्ड जो था ये गवर्नमेंट को एडवाइस करेगा पॉलिसी मेजर्स के ऊपर कि कैसे हम फॉरेन ट्रेड को इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे हम फॉरेन एक्सपोर्ट्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो इसके ऊपर पॉलिसी डिसीजंस के ऊपर एडवाइस करने के लिए बनाया गया है। Policy in order to achieve the objective of boosting India trade policies, India के ट्रेड को बूस्ट करने के लिए, and also it provides a platform to the state government and UT for articulating state oriented perspectives to the trade policy to boost manufacturing and export. तो स्टेट का क्या पर्सपेक्टिव है, ठीक है, इसको ट्रेड को बूस्ट करने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए और इन जनरल एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करने के लिए, तो उसमें भी ये उसको भी कंसिडर करेगा, ठीक है। सो स्टेट गवर्नमेंट्स को इन्फॉर्म करने के लिए, सिंस देखो प्रोडक्शन स्टेट्स में होनी है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट एक काइंड ऑफ एक बॉडी, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो फैसिलिटेटर का काम करती है, तो सारा मैन्युफैक्चरिंग हो गया, ठीक है, चाहे प्रोडक्शन हो गया और या फिर जो भी चीज़ें होती हैं वो स्टेट्स के थ्रू होनी है। तो स्टेट्स को, ठीक है, इंडिया में स्टेट्स को अप्रेज करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट और यूटीज जो हैं उनको कि कैसे इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं, कि वर्ल्ड में किस चीज़ की डिमांड बढ़ रही है, किसकी कम हो रही है, कैसे वर्ल्ड डायनामिक्स चल रहे हैं, ठीक है, उस तरीके से उस ट्रेड के मामले में वो चीज़ें सारी बताने का काम भी जो है इसी बॉडी का है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म फॉर, अगर मान लो कि ट्रेड के केस में दो स्टेट्स में या इंडस्ट्री की दो बॉडीज़ में या इंडस्ट्री की बॉडी और स्टेट के बीच में या एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल किसी भी सेक्टर में कोई इशू आता है तो उसका डेलिब्रेशन उसका मतलब मैकेनिज्म प्रोवाइड करना कि डेलिब्रेशन डिस्कशन से कैसे वो सॉर्ट आउट होए, तो वो भी इसी का मेन काम है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है बहुत important, national list of essential medicine के बारे में। National list of essential medicine नाम से ही आपको पता चल रहा है कि एक लिस्ट है जिसमें जो भी सारी इंडिया में मेडिसिन यूज़ होती हैं हमारी कंट्री में, वो सारी लिखी गई होती हैं। ये लिस्ट जो होती है डॉक्टर्स को, फिजिशियंस को हेल्प करती है कि वो पेशेंट को जब मेडिसिन प्रेस्क्राइब करते हैं, क्योंकि देखो डॉक्टर्स को तो बहुत सारी चीज़ें पता होंगी, तो जो हमारी कंट्री में लेकिन अवेलेबल है, ठीक है, जो लोग लोगों के लिए एक्सेसिबल है, ठीक है, पहली बात एक्सेसिबल है जिसको आराम से जाके ले सकते हैं, एफिशिएंट भी है, ठीक है, उसकी क्वालिटी भी अच्छी है और साथ में सस्ती भी है और सेफ भी है, तो ऐसी मेडिसिन प्रेस्क्राइब वो इजीली कर सकते हैं। तो इसमें सारी जो मेडिकेशन ऐड होती है ना, मतलब इसका ऑब्जेक्टिव भी देखो, सबको दवाई सस्ती दवाई, ठीक है, इसमें एंटी कैंसर ड्रग्स से लेके एंटीबायोटिक से लेके सिंपल पैरासीटामोल्स तक होती हैं, वैक्सीन्स भी होती हैं इस लिस्ट में। सो ये सारी चीज़ें इसमें दी गई होती हैं ये लिस्ट में। ये list time to time revise की जाती है जैसे जैसे डिमांड बढ़ती है। सपोजिटली जैसे कोविड आया था तो उस टाइम पे कुछ और डिमांड बढ़ी थी कि हमें कोई एक पर्टिकुलर सेट ऑफ मेडिकेशन, ठीक है, उनको बढ़ाने की ज़रूरत थी, उनको कंट्री कंट्री में लाने की ज़रूरत थी, ठीक है। तो टाइम टू टाइम इसकी जो जो लिस्ट है ये चेंज करनी पड़ती है डिपेंडिंग अपॉन कि पब्लिक हेल्थ कंडीशन क्या है, कौन सी बीमारी जो है वो पब्लिक को हम असर कर रही है, कौन सी बीमारी पब्लिक को लॉस करवा रही है, या फिर कौन सी बीमारी इन जनरल की चल ही रही है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग जो है टाइम टू टाइम हमें ये लिस्ट को अपडेट करना पड़ता है। So national list of medicine essential medicine जो है 2022 वाली, इसको रिलीज़ किया गया है। इससे पहले 2015 में इसको चेंज किया गया था, रिवाइज किया गया था, अब 15 के बाद इसको 2022 में अब रिवाइज किया गया है। और ये जो लिस्ट बनती है इसको डब्ल्यू एच ओ के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग उनकी जो असेंशियल मेडिसिन की जो लिस्ट है या जो भी उन्होंने दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम अपनी प्रिपेयर करते हैं। अब इसमें है क्या, national list of essential medicine first time 1996 में बनाई गई थी हमारी कंट्री में, ठीक है, और ministry of health and family welfare ने इसको बनाया था, ठीक है, और उसमें जो है मतलब इसको डब्ल्यू एच ओ की लाइंस के ऊपर हमने इसको फ्रेम किया था। एन एल ई एम जो है इसको रेगुलर बेसिस पे रिवाइज किया जा, जाता है, ठीक है, ताकि पब्लिक हेल्थ की प्रायोरिटीज़ को ध्यान में रखते हुए हमारी हम फार्मास्यूटिकल नॉलेज को यूज़ करें और एक लिस्ट के साथ कम अप करें। इसको चार बार, 96 में पहली बार बनी, फिर उसको 2003 में चेंज किया गया, 96 में बनी, फिर 2003 में इसको चेंज किया, फिर तीन के बाद 2011 में इसको हमने चेंज किया, फिर 15 में चेंज किया है और अब इसको 22 में चेंज किया है, ठीक है। और प्राइमरी पर्पस जो है इसका, प्राइमरी पर्पस है कि हमने रैशनल यूज़ ऑफ मेडिकेशन की एक्सेस में डॉक्टर्स मेडिसिन या यूज़ करें, अच्छी मेडिसिन यूज़ की जाएँ, रैशनल यूज़ ऑफ मेडिसिन को हमने बढ़ावा देना है, इन अ सेंस कि उसकी कॉस्ट भी ठीक हो, उसकी सेफ्टी भी हो और वो एफिशिएंट भी हो।
ठीक है, तो ये हमारा मेन पर्पस है। और ये जो है ये हेल्प करती है ऑप्टिमम हेल्थ केयर रिसोर्सेज को ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन में, बजट मैनेज करने में, ठीक है, ड्रग प्रोक्योरमेंट पॉलिसीज बनाने में कि सरकार को कौन से ड्रग फॉरेन कंट्रीज से हमारी कंट्री में मंगवाने की ज़रूरत है, हेल्थ इंश्योरेंस में, ठीक है, लोगों को प्रेस्क्रिप्शन देने में, ठीक है, इन सारी चीज़ों में ये जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और फार्मास्यूटिकल पॉलिसी सबसे इंपॉर्टेंटली डिज़ाइन करने में कि किसका कितना प्रोडक्शन करने की ज़रूरत है। अब इसमें एन एल ई एम ये जो लिस्ट होती है ना, इसमें बेसिकली जेनरिक ड्रग्स को बढ़ावा दिया जाता है कि जो जेनरिक ड्रग्स है ना उनका नाम लिखा जाए लिस्ट में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये नहीं है कि पेटेंटेड ड्रग्स इसमें आ ही नहीं सकते, पेटेंटेड ड्रग्स भी इसमें आ सकते हैं अगर कोई ऑल्टरनेटिव प्रेजेंट नहीं है। और सपोज करो कि अगर एक, ठीक है, एक बीमारी के लिए दो दवाइयाँ अवेलेबल हैं, मेडिसिन ए और मेडिसिन बी, इनमें से जो जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी ना, यहाँ पे ये नहीं देखना कि जिसका रेट ज़्यादा होगा कम रेट वाली को लेंगे, जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी ज़्यादा एफिशिएंट वाली को हमने लिख लेना है। जैसे हमारा हेल्थ केयर सिस्टम में होता है ना कि primary health care system, secondary health care system और टर्शरी हेल्थ केयर सिस्टम, वैसे ही इस लिस्ट में दवाइयों का को स्ट्रेटिफाई किया होता है कि प्राइमरी उसमें यूज़ आने वाले जैसे पैरासीटामोल है, ठीक है, सेकेंडरी वाली जैसे वैक्सीन वगैरह कुछ आएंगे इसमें, ठीक है, और टर्शरी मतलब जैसे कैंसर की या एड्स के जो भी ड्रग्स होते हैं तो वो आएंगे इसमें, मतलब टर्शरी लाइफ थ्रेटनिंग डिजीजेज वाले ड्रग्स आएंगे इसमें, ठीक है। तो ये है लिस्ट ऑफ मेडिसिन के बारे में। और इस बार इसमें 384 ड्रग्स टोटल हैं, हमारी जो लिस्ट है इसमें 384 ड्रग्स हैं, ठीक है, 27 कैटेगरीज में इनको डिवीजन डिफरेंशिएट किया हुआ है, डिवाइड किया हुआ है। 34 नए ड्रग्स ऐड किए गए हैं और 26 जो पहले 15 वाली में थे उनको निकाल दिया गया है क्योंकि अब वो यूज नहीं, यूज में नहीं रहे। मतलब पब्लिक हेल्थ प्रायोरिटी को देखा जाता है, ठीक है, उस हिसाब से किया जाता है इसमें। उसके अलावा जो भी डिजीज़ पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम नहीं रही है उसके विद रिस्पेक्ट टू जो भी ड्रग हैं वो इसमें से निकाल दिए जाते हैं। और इसमें वही ड्रग्स ऐड किए जाते हैं जिनको drug controller general of India D C G I ने जिसको अप्रूव किया गया, किया हुआ है और लाइसेंस प्रोवाइड किया हुआ है। इसमें एफिकेसी, ठीक है, ड्रग उस वो ड्रग ऐड होते हैं जिनकी जो एफिशिएंट हैं और उनको साइंटिफिक एविडेंस से शो किया गया है कि ये काफ़ी मतलब you know कि एफिशिएंट हैं और उसके अलावा वो कॉस्ट इफेक्टिव हैं, तो ये सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं, ठीक है। और ये जो दवाइयाँ हैं इनको national health programme of India के अंडर इनको रिकमेंड किया जाना चाहिए, ठीक है, रिकमेंड जिनको किया जाता है वो इसमें आती हैं, ठीक है। और अगर वो मैंने आपको बता दिया है कि एक डिजीज़ के लिए दो मेडिकेशन है ए और बी, तो जो ज़्यादा एफिकेशियस है, जो ज़्यादा एफिकेसी है जिसकी, तो उसको चूज़ किया जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें उसके अलावा क्या है कि किन मेडिसिन को निकाल दिया जाता है इसमें से, या कौन सी मेडिसिन को डिलीट किया जाता है लिस्ट में से। पहली बात तो जो जिनको इंडिया में बैन कर दिया जाता है, ठीक है, जो कि स्पेसिफिक मेडिकेशन जिनको बैन कर देते हैं, ठीक है, जिनका रिवर्स साइकोलॉजिकल या किसी भी तरीके का कोई इम्पैक्ट होता है पर्सन की हेल्थ के ऊपर।
उसके अलावा जो भी बीमारी नेशनल हेल्थ का कंसर्न नहीं है उसको भी निकाल लिया जाता है, या फिर ऐसी माइक्रोबियल मेडिसिन, ऐसी मतलब एंटी माइक्रोबियल मेडिसिन जो कि जिसके जिससे के विद रिस्पेक्ट टू रेजिस्टेंस आ गया है पॉपुलेशन में, ठीक है, और रेजिस्टेंस आने की वजह से वो इनइफेक्टिव हो चुकी है, तो उसको भी निकाल दिया जाता है इसमें से। सो ये इसके बारे में था। नेक्स्ट है कैमरून की वोल्केनिक लेक के बारे में। सो कैमरून में एक वोल्केनिक लेक है, लेक कुक। लेक कुक में अभी ना मतलब एकदम से बहुत फाउल ऑर्डर आने लग गया था, उसका ऑर्डर चेंज हो गया था, उसका कलर चेंज हो गया था, जिसकी वजह से वहाँ के लोकल लोग जो हैं वो बहुत पैनिक कर गए थे। एक्चुअल में उनका पैनिक भी सही है, ठीक है, क्योंकि छत्तीस साल पहले, थर्टी सिक्स ईयर पहले वहाँ पे एक और लेक है, लेक नयोस। लेक नयोस में भी सिमिलर काइंड ऑफ फिनोमिनन देखने को मिला था और उसमें क्या हुआ था कि ऐसा चीज़ें होने के बाद उसमें से बहुत डेडली गैसेस जो हैं उन वो निकली थी, जिसमें से वैसे तो बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड थी मेन, लेकिन उसके अलावा बहुत सारी डेडली गैसेस बाहर निकली थी और जिससे उनको बहुत नुकसान हुआ था। सो, अब यही सिमिलर चीज़ जो है लेक कुक में से भी हो रही है। सो लेक कुक और नेओस जो है ये ऑलमोस्ट सिमिलर जैसी लेक है, ये दोनों ही क्रेटर लेक हैं, वोल्केनिक ओरिजिन की लेक है, ठीक है, और कैमरून वोल्केनिक लाइन है। कैमरून जो है आपको पता होगा कि ये देखो मैं मैप पे दिखा देती हूँ कि अटलांटिक ओशन को जस्ट टच करता हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे ये जो इससे कंट्री से शुरू होती है और इसमें अटलांटिक ओशन तक चलती है कैमरून ओशियानिक लाइन, ये सॉरी कैमरून वोल्केनिक लाइन। इसकी लाइन के अलॉन्ग वोल्केनिक बहुत सारे वोल्केनोज हैं जो एक्टिव वोल्केनोज हैं, टाइम टू टाइम फटते रहते हैं, टाइम टू टाइम उनमें you know explosion होता रहता है। So volcanic Cameroon volcanic line जो है उसमें स्ट्रिंग ऑफ वोल्केनोज हैं जो अटलांटिक ओशन से लेकर रिपब्लिक ऑफ कैमरून के बीच में चलते हैं। और ये जो फिनोमिनन है ना ये 38 मिलियन ईयर अगो स्टार्ट हुआ था और अब तक चला आ रहा है। अभी तक भी उसका जो मटीरियल है मेंटल में फिसाइल जो भी मटीरियल है वो अभी तक मैग्मा उसका शांत नहीं हुआ है। उसके अलावा वोल्केनोज जो यहाँ पे हैं वो ओशियानिक कॉन्टिनेंट बाउंड्री बाउंड्री को क्रॉस कर जाते हैं। जनरली क्या देखा जाता है कि कॉन्टिनेंट के वोल्केनोज कॉन्टिनेंट पे होते हैं, ओशन के वोल्केनोज ओशन में होते हैं, लेकिन ये जो वोल्केनोज है ये ट्रांस कॉन्टिनेंटल है, मतलब sorry trans in a sense कि ओशन और कॉन्टिनेंट दोनों में कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली इसके बारे में है। इंसिडेंट मैंने आपको बता दिया, थर्टी सिक्स ईयर्स पहले हुआ था लेक नेओस में, वहाँ पे लीथल गैसेस एमिट हुई थी, ठीक है, अर्थ की मेंटल से निकल के, ठीक है। अब इसको देख लो कि ये कैमरून है, इसके चारों तरफ ये नाइजीरिया है, ठीक है, और मेन कंट्रीज में तो रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, गबोन है, ठीक है, तो यही है, ठीक है, और ये गल्फ ऑफ गिनिया है यहाँ पे, ठीक है, और इसके साइड में ही जस्ट आगे ये अटलांटिक ओशन है। कैमरून के नीचे से निकलती है इक्वेटर, उसमें नहीं आती है, कैमरून इक्वेटर से ऊपर है, ठीक है। तो ये है बेसिक इसके बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है अन्ना भाऊ साठे के बारे में। अभी जो महाराष्ट्र हैं उनके डेप्यूटी सीएम, उन्होंने अभी अन्नाभाऊ साठे का एक बहुत you know उनका एक जो रशिया की लाइब्रेरी है, रशिया में ऑल रशिया स्टेट लाइब्रेरी है, वहाँ पे मतलब एक अन्नाभाऊ साठे की अभी जो मूर्ति है उसको एक स्टैचू है उसको अनवील किया है। तुकाराम भाऊ साठे या फिर अन्ना भाऊ साठे जो है ये एक दलित फैमिली में इनका बर्थ हुआ था महाराष्ट्र में, ठीक है। इनको लोक शाहिर, शाहिर भी बोला जाता है, पीपल्स बैलेडियर, बैलेडियर मतलब बैलेड मतलब ऐसे गाने होते हैं, मतलब पब्लिक गुड वाले गाने जो मतलब, अ, you know कि, अ, ट्रांजिशन इन अ सेंस या फिर कि लोगों को जागरूक करने वाली कुछ बैलेड्स इन, इन, इन्होंने लिखी और इनको गाई, इन्होंने गाई, जिसकी वजह से इनको लोक शाहिर बोला जाता है। सो, इन्होंने अपने अर्ली डे, डेज में माटुंगा लेबर कैंप में इनो, इनको ना आरबी मूर से इनकी मुलाकात हुई थी। आरबी मूर जो है वो बाला साहेब भीमराव अंबेडकर जी हैं जो उनके असिस्टेंट थे। सो, इन्होंने चडावर ले, चवाडर लेक में सत्याग्रह हुआ था जो महाड़ सत्याग्रह, तो उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और लेबर स्टडी सर्कल को वहाँ पे इन्होंने ज्वाइन किया था। अब ये जो लेबर स्टडी सर्कल मतलब एक इंटरनल सेगमेंट बनी थी दलित you know upliftment के लिए। सो इन ये जो था इसने इन्होंने मतलब इस ये जो स्टडी सर्कल था, ठीक है, अन्नाभाऊ साठे वाला, इन्होंने बहुत सारा मतलब रशियन जो लिटरेचर है, रशियन लिटरेचर को मराठी में कन्वर्ट किया था, जैसे मैक्सिम गोर्की के काम को, एंटोन चेकॉफ के नाम को, लियो टॉल्स्टॉय के काम वर्क्स को, ठीक है, इवान टर्गनेव के काम को, मतलब उनकी बुक्स को, उनके नॉवेल्स जो भी उन्होंने लिखा था मटीरियल, उन सबको मराठी में ट्रांसलेट किया था, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने दलित युवा संघ बनाया था, ये एक कल्चरल ग्रुप था जो कि पोएम्स लिखता था, ठीक है, वर्कर प्रोटेस्ट के ऊपर, वर्कर एजिटेशन के ऊपर ये पोएम्स लिखते थे ये। उसके अलावा साठे जो हैं इन्होंने पावड़ा मतलब बैलेड्स जो होती हैं या फिर लावणी फोक म्यूजिक है महाराष्ट्र का, ठीक है, फोक डांस है not music Maharashtra का, उसको उसके थ्रू अपने वर्क को पॉपुलराइज किया था। और इन्होंने 1939 में फर्स्ट स्पेनिश पावड़ा लिखा था, मतलब एक बैलेड लिखी थी स्पेनिश पावड़ा, ठीक है, इंडिया की कंडीशंस के हिसाब से। उसके अलावा इन्होंने एक बंगालची हाक, बंगालची हाक नाम से लग रहा है ना बंगाल्स कॉल, तो बंगाल में जो फेमाइन आए थे, ठीक है, उसके ऊपर इन्होंने एक काइंड ऑफ एक वर्क लिखा था, एक नॉवल लिखा था, ठीक है, बंगाल्स फेमाइन के ऊपर, और उसको बाद में बंगाली में ट्रांसलेट किया गया था और उसको लंदन रॉयल थिएटर में परफॉर्म भी किया गया था, प्रेजेंट किया गया था। इसके अलावा इन्होंने एक नॉवल लिखा था फ़कीरा, और जो इन्होंने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जो है समर्पित किया था, उनको डेडिकेट किया था, ठीक है। लेबर स्ट्रगल के ऊपर में भी इन्होंने बहुत पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था वर्कर स्ट्राइक में, ठीक है, under the leadership of Lal Bawta, mill worker union of Mumbai. मतलब इन जनरल आपको बहुत डिटेल में तो पढ़ने की इसको ज़रूरत नहीं है कि किसमें ये पार्टिसिपेट किया था किसमें नहीं किया था, बस इतना याद रखो कि ये लेबर अपलिफ्टमेंट में इन्वॉल्व थे, रशियन लिटरेचर को इन्होंने ट्रांसलेट किया था, इन्होंने महाराष्ट्र की जो वहाँ की लैंग्वेज है मराठी, उसमें बहुत सारे बैलेड्स लिखे थे, ठीक है। सो इनको पीपल्स बैलेडियर या लोक शाहिर बोला जाता था, ठीक है। और उसके अलावा जो है ये मार्क्स के बहुत बड़े फ़ैन थे, मतलब कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी जो मार्क्स की थी उससे बहुत प्रभावित थे। इन्होंने कम्युन ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के मेंबर थे, ठीक है। सो इनको जो है मतलब इन्होंने मतलब ये गोर्की से साथे वो immensely immensely inspired by Gorky. Gorky का एक काम था, मतलब एक नॉवल था द मदर, तो उससे ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, ठीक है। मराठी पोएट हैं एक बाबूराव बागुल, इन्होंने साठे को the Maxim Gorky of Maharashtra बोला है कि महाराष्ट्र के गोर्की हैं, ठीक है। तो एक बड़ा टाइटल है जो इनको दिया गया था, ठीक है, एक फेलो पोएट के द्वारा। नेक्स्ट, सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक डिसीजन दिया है सेपरेट डोमिसाइल के ऊपर। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि किसी भी इंडिविजुअल को किसी भी स्टेट में काम करने के लिए उस स्टेट का डोमिसाइल की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि इंडिया एक यूनियन ऑफ स्टेट्स है, ठीक है। इंडिया एक बड़ा एक्सप्रेशन है, सिंगल सिटीजनशिप है, तो अगर किसी पर्सन को दूसरी स्टेट में काम करना होता है तो उसको ज़रूरी नहीं है कि वहाँ का डोमिसाइल चाहिए होगा। सो सुप्रीम कोर्ट ने ये जो जजमेंट दी है, ये तेलंगाना ने अभी एक कोर्ट केस फाइल किया था against the high court judgement, ठीक है, Andhra Pradesh reorganisation state Andhra Pradesh state reorganisation act 2014 के अगेंस्ट, ठीक है। सो उसमें क्या था कि एक ऑफिसर का क्लेम था कि उसकी पोस्टिंग, मतलब हाई कोर्ट ने क्या किया था कि एक ऑफिसर ने क्लेम किया था to be posted in Telangana and not Andhra Pradesh, ठीक है, post the bifurcation of the state. State की बाइफर्केशन के बाद पर्सन की अ, अ, जो पोस्टिंग थी उसको तेलंगाना में चाहिए थी, ठीक है। So under Andhra state Pradesh state reorganisation act, तो हाई कोर्ट ने इसके फेवर में केस सुनाया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में गया तेलंगाना, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आंध्र प्रदेश स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2014 या फिर कोई भी गाइडलाइन, ठीक है, जिसके चलते, ठीक है, any other guideline can not take away citizens right to reside and settle in any part, कि अगर कोई पर्सन तेलंग मतलब एक स्टेट की सपोज करो बाइफर्केशन हुई है और उसके बाद एक पर्सन जिस उन दो जो एंटिटीज निकली हैं जहाँ पे मर्जी रहना चाहता हो, या फिर कोई भी ऐसी गाइडलाइन जो इंडियन गवर्नमेंट बनाती है, ठीक है, उसके अंडर किसी भी पर्सन का राइट नहीं आप इन्फ्रिंज कर सकते कि वो किस स्टेट में रहेगा, ठीक है। ये पर्सन की अपनी चॉइस है कि वो किस स्टेट में रहना चाहता है, बी it Telangana या आंध्र प्रदेश या फिर कोई और, इन केस कोई और केस है तो। It observe that there is only one domicile, एक डोमिसाइल है जो कि इंडियन कंट्री का डोमिसाइल है, ना कि किसी स्टेट का domicile. Under the constitution India जो है एक यूनियन ऑफ स्टेट है और इसका हर पार्ट इंटीग्रल पार्ट है, इसकी हर स्टेट इंटीग्रल पार्ट है और इनसीवियरेबल पार्ट है, ठीक है। सो डोमिसाइल की रिक्वायरमेंट नहीं है। Supreme Court continued that it is true when the state is divided and the employees and the officers of the state government have to be allotted to two states, कि जब एक स्टेट को कंट्री को डिवाइड किया, स्टेट को डिवाइड किया जाता है तो उसके एम्प्लॉयज़ को डिवाइड करना होता है दोनों में। सो, जो भी ऐसी एलोकेशन होगी, मतलब जैसे मान लो कि एक स्टेट को डिवाइड किया गया दो स्टेट्स में, तो इसमें कि कौन सा एम्प्लॉय किस स्टेट में जाएगा, जो नई दो बनी है उनमें से किस स्टेट में जाएगा, ये इस बेसिस पे नहीं होगा कि अगर इस पर्सन का डोमिसाइल आंध्रा में फॉल करता है तो वो आंध्रा का होगा और उसका अगर डोमिसाइल तेलंगाना में फॉल करता है तो तेलंगाना का होगा। इस रूल से नहीं डिफ्रेंशिएट किया जाएगा दो लोगों को कि वो किस स्टेट में रहेंगे, ठीक है। डिसाइड किया जाएगा ऐसे रूल्स के के अकॉर्डिंग जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे फंडामेंटल राइट्स के साथ लाइन में होंगे, जो उनको अग्री करेंगे। और अगर किसी पर्सन को आप उसकी डोमिसाइल के बेसिस पे बोल रहे हो कि आप तेलंगाना में काम करोगे क्योंकि आपका डोमिसाइल तेलंगाना का आया है, तो ये गलत होगा, ठीक है। सो इसमें आर्टिकल वन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को साइट किया गया कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वन के आर्टिकल में, ठीक है, और शेड्यूल वन में जो है ये सारे लॉज फॉलो करते हैं, ये तो आपको पता ही है। सो बेसिक ये इसके बारे में था। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है ग्रीन फिन्स हब के बारे में। UNEP, United Nation Environment Programme and Reef World Foundation, इन्होंने अभी एक कॉमन एक एक कॉमन फर्स्ट एवर प्लेटफॉर्म बनाया है, ठीक है, ग्रीन फिन्स हब। ये प्लेटफॉर्म जो है ये मरीन टूरिज्म को ग्लोबल लेवल पे जो मरीन इंडस्ट्री है उसके लिए, मतलब सारी की सारे जो भी कंपनीज हैं या जो भी जहाँ जहाँ पे भी मरीन टूरिज्म होता है उनके लिए कॉमन प्लेटफॉर्म बनाया है। किसके लिए? डाइविंग के लिए, स्नॉकलिंग के लिए, ठीक है, वर्ल्ड वाइड। सो इसको बनाया गया है the Reef Foundation World Foundation in partnership with UNEP, ये हमने पढ़ लिया है। अब इसमें क्या है कि जो भी मतलब industry backed platform would give a major boost to sustainable marine tourism. तो इसके अंडर क्या किया जाएगा कि ये प्लेट प्लेटफॉर्म के अंडर सारी की सारी जो भी इंडस्ट्री इन्वॉल्व है उसको बोला जाएगा कि वो सस्टेनेबल वे से मरीन टूरिज्म करें, ठीक है। सो इसका मेन पर्पस ये है कि थोड़े से चेंजेस लाने के बाद कि जो भी इंडस्ट्री इन्वॉल्व है वो अपने सेटअप में थोड़े से स्मॉल चेंजेस लेके आए और वो स्मॉल चेंजेस जो हैं स्मॉल चेंजेस जो हैं वो हेल्प करेंगे सस्टेनेबिलिटी लेके आने में। और ये जो चेंजेस होंगे कॉस्ट एफिशिएंट ही होंगे, ऐसा नहीं होगा कि मतलब उनको कोई नुकसान उठाना पड़े, ठीक है। और ये चेंजेस के बाद इनको जो है इनकी एनुअल इम्प्रूवमेंट्स जो हैं उनको जो है उसको ट्रैक किया जाएगा, ठीक है। और आपस में ये इंडस्ट्री कम्युनिकेट करेंगी, ठीक है, और कम्युनिटीज़ के साथ, कस्टमर्स के साथ भी इसको कम्युनिकेट किया जाएगा। अब ये जितनी भी इंडस्ट्री है इसको दो तरीके की मेंबरशिप दी जाएगी, मतलब जो भी वेरियस ऑर्गन्स हैं, मतलब जो भी वेरियस इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे जहाँ जहाँ पे स्नॉकलिंग या फिर ये डाइविंग करवाते हैं, ठीक है, तो ये सारी इंडस्ट्रीज इस प्लेटफॉर्म में आ गई। अब प्लेटफॉर्म जो है दो तरीके की मेंबरशिप बांटेगा सारी इंडस्ट्री के लोगों को, डिजिटल मेंबरशिप और ग्रीन फिन सर्टिफाइड मेंबर्स, ठीक है। डिजिटल मेंबरशिप दी जाएगी, ठीक है, will be available to dive, snorkel and life boat operation globally, तो ये सबको दी जाएगी। उसके अलावा throughout every year of the membership operators will receive environmental score. सारे के सारे जो ऑपरेटर हैं जो ये चीज़ें करवाते हैं उनको एक एनवायरमेंटल स्कोर दिया जाएगा उनकी ऑनलाइन सेल्फ इवेल्युएशन के बेसिस पे, या फिर जो भी उन्होंने इन एक्शंस को करने के लिए प्रोग्रेस मेड किया उसके चलते। सो ग्रीन फिन जो सर्टिफाइड मेंबर हैं वो उनको मतलब एनुअली असेस किया जाएगा, ठीक है। असेसमेंट मतलब उसका एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया है, फिर उनको रैंकिंग दी जाएगी उसके बेसिस पे, ब्रॉन्ज, सिल्वर और गोल्ड सर्टिफाइड मेंबर वाली रैंकिंग, और उसके अकॉर्डिंग जो जैसा परफॉर्म करेगा उसको, अगर कोई बहुत अच्छा करता है उसको गोल्ड सर्टिफिकेशन, देन सिल्वर और देन ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन, ऐसी सर्टिफिकेशन दी जाएगी। और ये चेंज भी हो सकती है, मतलब जैसे उसकी ऑपरेशन होगा, जैसे उसकी परफॉर्मेंस होगी, उस हिसाब से जितना सस्टेनेबिलिटी होगी, जितना ग्रीन होगा उसके इनिशिएटिव्स, उसके अकॉर्डिंग उनको दिया जाएगा। सो ये जो ग्रीन फिन कम्युनिटी फोरम है, ठीक है, will be for operators around the world, मतलब ऑपरेटर्स के लिए होगा। वो क्या क्या कर सकते हैं, अब उनको क्या फ़ायदा है इस फीचर से, मतलब इसके अलावा क्या, मतलब इस इनिशिएटिव से उनको क्या फ़ायदा कि वो रेज इंडस्ट्री नीड्स, ठीक है, मतलब इंडस्ट्री की नीड्स के विद रिस्पेक्ट टू वो चीज़ें रेज कर सकते हैं, फंड्स रेज कर सकते हैं, ठीक है, डिस्कस द मतलब सॉरी कि वो इंडस्ट्री की नीड्स क्या क्या है, ठीक है, उसको मतलब ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे बता सकते हैं। एनवायरमेंटल इश्यूज़ क्या क्या होते हैं वो आपस में डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है, आपस में मतलब इंडस्ट्री की जो नीड्स हैं उनको डिस्कस कर सकते हैं, और जो भी जिस भी आइडिया से, लेसन से उनको हेल्प हुई है, उनका बेटरमेंट हुई है, तो वो उसको बाकियों के साथ भी डिस्कस कर सकते हैं with like minded industry leaders, ठीक है, या फिर नॉन प्रॉफिट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की, इन सेंस की मान लो कि कोई स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंज लेके आना है जिसके लिए इनको फंडिंग या कुछ ऐसा चाहिए, तो उसके लिए ये आ, मतलब इंडस्ट्री लीडर से ये कनेक्ट कंटेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन से, गवर्नमेंट से भी हेल्प ये मांग सकते हैं इसके थ्रू, ठीक है। Next news item atomic clock के बारे में है। अभी एटॉमिक क्लॉक नॉर्मल क्लॉक से बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होती है, ठीक है। तो क्या है कि अभी जो मतलब जो प्रीवियस जनरेशन वाला था क्वार्ट्ज क्रिस्टल ऑस्किलेटर वाली जो क्लॉक थी, ये मतलब you know कि एक हर वन आवर के बाद one nano second, one nano second कितना होता है कि one into ten to the power minus nine second lose कर रही थी, ठीक है। तो एटॉमिक क्लॉक जो है इसमें अब क्या होता है, मतलब अब इसकी एफिशिएंट फॉर्म आई है, ठीक है। एटॉमिक क्लॉक जो होती है इसमें क्या होता है कि एक क्वार्ट्ज क्रिस्टल ऑस्किलेटर होता है, ठीक है, विद एनसेम्बल ऑफ एटम, मतलब एटम्स होते हैं इसमें कुछ सीजियम के या फिर कैल्शियम या फिर रुबिडियम, कोई भी यूज़ किया जा सकता है ताकि ग्रेटर स्टेबिलिटी आ सके। ये एटम्स इसलिए यूज़ किए जाते हैं क्यों, ताकि ग्रेटर स्टेबिलिटी आ सके और मतलब you know कि एक्सट्रीम एक्यूरेसी भी हो साथ साथ, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें एलिमेंट ऑफ सीजियम होता है, कैल्शियम, सीजियम या कैल्शियम में से कोई भी होगा, ठीक है, और साथ में एक माइक्रोवेव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, माइक्रोवेव की सोर्स होगी। वर्किंग कैसे होती है आपको पता है कि सीजियम का एटम होता है जो, ठीक है, सीजियम का एटम जो होता है, मतलब कोई भी एटम होता है उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, जो कि अलग-अलग एनर्जी लेवल को ऑक्यूपाई करके रखते हैं। कोई ग्राउंड लेवल पे होता है, कोई फर्स्ट स्टेट पे होता है, सेकंड स्टेट, थर्ड स्टेट। अब इसमें क्या होगा कि एक माइक्रोवेव जो है इसके ऊपर इरेडिएट की जाएगी। सपोज ये ग्राउंड लेवल पे एक इलेक्ट्रॉन पड़ा है तो इसके ऊपर एक माइक्रोवेव इरेडिएट की जाएगी, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन ये माइक्रोवेव की जो एनर्जी है इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा और ये हायर स्टेट पे चला जाएगा, हायर एक्साइटेड स्टेट पे चला जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए जो इसको हायर स्टेट पे लेके जाने के लिए क्या है कि जो माइक्रोवेव रेडिएशन डाली है, ठीक है, इसकी फ्रीक्वेंसी जो है, ठीक है, वो इस इलेक्ट्रॉन की सीजियम एलिमेंट है या फिर जो कैल्शियम एलिमेंट है, एटम है, इसकी फ्रीक्वेंसी के साथ उसको मैच करना पड़ेगा, ठीक है। माइक्रोवेव की, माइक्रोवेव सोर्स की फ्रीक्वेंसी को ट्यून इन करना होता है हमें एटम की फ्रीक्वेंसी के साथ, ठीक है। फिर उसके बाद source, by turn, uh, tuning the microwave source and observing at what frequency the transition take place, कि किस फ्रीक्वेंसी पे, ठीक है, किस फ्रीक्वेंसी पे ट्यूनिंग हुई है, मतलब किस फ्रीक्वेंसी पे इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्साइट हुआ है, कि मतलब मान लो कि, अ, फ्रीक्वेंसी, ठीक है, म्यू साइन होता है फ्रीक्वेंसी का, कि मैं हाइपोथेटिक डेटा बोल रही हूँ कि इतनी वैसे ए, इस सेंस में नहीं होती है फ्रीक्वेंसी कि टू फ्रीक्वेंसी पे हुई है, थ्री पे हुई है, या किस फ्रीक्वेंसी पे इलेक्ट्रॉन जो है एक्साइट हुआ है। ये फ्रीक्वेंसी जो होती है ये अब नंबर ऑफ वेव्स बताती है, ये जिस फ्रीक्वेंसी पे वो एक्साइट होके हायर स्टेज पे गया है ना, ऊपर वाली पे, तो वो बताती है कि कितनी नंबर ऑफ वेव्स हैं, नंबर ऑफ वेव्स जो एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे, ठीक है, जो है क्रॉस कर रही हैं। और ये जो पर्टिकुलर नंबर ऑफ वेव्स होती है ना, ये वन यूनिट ऑफ टाइम होती हैं, ठीक है, in one unit of time हो रही हैं। By counting the number of waves, अब इन नंबर ऑफ वेव्स को काउंट करके हम टाइम को एक्यूरेटली बता सकते हैं, ठीक है। मतलब, मतलब इसमें ऑफिशियल एक डेफिनेशन देख लो कि सेकंड की क्या होती है कि frequency needed to make electron transition between two levels in caesium atom, कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से सपोज करो यहाँ गया है, ठीक है, सो यहाँ से इसको यहाँ जाने के लिए जितनी फ्रीक्वेंसी, ठीक है, वो वही फ्रीक्वेंसी। अब इसकी फ्रीक्वेंसी को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते, लेकिन हमारे पास अच्छी टेक्निक है कि इलेक्ट्रॉन मैग्नेटिक जो सोर्स है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन वाली माइक्रोवेव की जो सोर्स है उसकी फ्रीक्वेंसी को हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमने कितनी सेट की है, क्योंकि वो मैनुअली सेट हो रही है। जिसके ऊपर मतलब ये सिग्नल आ गया कि ये यहाँ से एक्साइट होके यहाँ तक गया है, वो जो फ्रीक्वेंसी होती है वो नंबर ऑफ वेव्स होती हैं, ठीक है, और वो नंबर ऑफ वेव्स जो होती है ना, ठीक है, वो होता है एक सेकेंड। फ्रीक्वेंसी जितनी रिक्वायर्ड है इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक पहुंचाने के लिए, उसको बोलते हैं number of waves, sorry number of waves या फिर वन सेकेंड, ठीक है, between two levels of caesium atom, एक सीजियम एटम में। और अब एटॉमिक, मतलब आपको एमसीक्यू के फॉर्मेट में क्वेश्चन तो आ सकता है कि कौन सी एलिमेंट यूज होती है इसमें, सीजियम होती है, सेकंड की डेफिनेशन आ सकती है, तो ऐसी चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं, ठीक है। सो ये था बेसिक इसके बारे में। और मतलब जो अभी तक की सबसे हाईली एफिशिएंट क्लॉक है हमारे पास, एटॉमिक क्लॉक है, वो नासा की डीप स्पेस एटॉमिक क्लॉक है, ठीक है। ये सिर्फ वन सेकेंड मिस करती है टेन मिलियन ईयर में, ठीक है, सिर्फ इतनी ज़्यादा इसकी एक्यूरेसी है, ये डायग्राम वगैरह है इसके, ठीक है। सो इतनी, और इसका यूज़ जो होता है वो आउटर स्पेस के प्रोजेक्ट्स में जो भी, या फिर मिसाइल सिस्टम्स होते हैं, तो इन सब में इनके यूजेज होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के बारे में। अभी power finance corporation union ministry of power के अंडर आएगी ये, ठीक है। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है अभी तक एक ये पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन था, अब इसको यूनियन पावर मिनिस्ट्री ने आरबीआई से एक्सेंट लेके, मतलब असेंट लेके इसको पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन और इसकी एक सब्सिडरी रूरल इलेक्ट्रिफ-, इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन जो है इनको डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वाला स्टेटस दे दिया है। पहले ये पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन था, ठीक है, अब ये डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। डिफरेंस क्या है, ये कम पैसा मिल सकता है इसको, इसको बहुत ज़्यादा पैसा मिल सकता है। क्लियर है, बस ये एक बड़ा मेजर डिफरेंस है। सो पावर मिनिस्ट्री जो है इसने डीएफआई स्टेटस अभी दिया है पीएफसी को आरबीआई से कंसेंट लेके। आरबीआई का एक एक्ट है national bank for financing infrastructure and development, NaBFID act, ठीक है, 2021 में आया था। तो इसके अंडर ये किसी भी इंस्टीट्यूशन को डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का स्टेटस देती है। सो डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है ये मतलब ये जो है ये हेल्प करते हैं, मतलब ये स्टेटस जो है ना, किसी को अगर टैग दे दिया कि ये डीएफआई है तो ये टैग उस पर उस ऑर्गेनाइजेशन को या उस इंस्टीट्यूशन को हेल्प करता है कि वो फॉरेन फंडिंग को एक्सेस कर सकती है, उसको बड़ी बड़ी ग्रांट्स मिल सकती हैं, उसको बहुत ईजिली लोन मिल सकता है बहुत बड़े अमाउंट में, ठीक है, जो कि पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को अभी तक नहीं मिलता था। सो, इसको ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो भी ग्लोबल क्लाइमेट चेंज का पैसा है, मतलब ग्लोबल चेंज क्लाइमेट फंडिंग है जो हमारा अपना बजट होता है या इंटरनेशनल बॉडीज जो प्रोवाइड करती हैं, वर्ल्ड बैंक या फिर रिन्यूएबल एनर्जी कॉरपोरेशन, ठीक है, या जो भी इंटरनेशनल बॉडीज़ हैं, इंटरनेशनल सोलर अलायंस या जहाँ से भी जो पैसा आता है उसको हमने स्टीयर करके मतलब उसको हमारी कंट्री में उसको वो करना है, उसको मतलब you know उसको इस सेक्टर की तरफ लेके आना है, ठीक है, और नेट जीरो इन्वेस्टमेंट, मतलब ये इसका बेसिक टारगेट है। अगर ये प्रपोजल मतलब, मतलब you know कि is taken into its logical conclusion, तो पीएफसी जो है would be the first DFI for climate and clean transition, clean energy transition. तो जो पब्लिक फाइनेंस कॉर्पोरेशन है ये पहली डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगा जो क्लाइमेट और एनर्जी ट्रांजिशन के मैटर में इन्वॉल्व है। नाबफिड अब देख लेते हैं क्या है। इसके साथ साथ ये जो है ये एक एक्ट है जिसके अंडर डीएफआई स्टेटस दिया जाता है, ठीक है, लॉन्ग टर्म फाइनेंस के लिए, ठीक है। अब बेसिकली ये किन इंस्टीट्यूशन को दिया जाता है डीएफआई स्टेटस, ये उन इंस्टीट्यूशन को दिया जाता है जिनको और कोई मतलब कमर्शियल बैंक के थ्रू लोन नहीं मिल सकता, क्योंकि इन इंस्टीट्यूशंस को लोन देना बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, ठीक है, अदर मतलब, अ, ऑर्गेनाइजेशंस के कंपैरिजन में, ठीक है, मतलब इनको लोन देना थोड़ा रिस्की होता है, तो जिसके चलते इनको कमर्शियल बैंक्स या फिर बाकी जो इंस्टीट्यू-, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं तो वो इनको लोन नहीं देते, तो इसलिए इनको पैसा जो है वो, अ, मतलब you know कि स्पेशली उनको उनके लिए अरेंजमेंट करनी पड़ती है। उसके अलावा बैंक जैसे पप-, लोगों का डिपॉजिट ले सकते हैं, लेकिन डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो होते हैं वो लोगों के डिपॉजिट नहीं ले सकते, they do not accept deposit from people, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके अलावा ठीक है, ये क्या है कि इनको फिर फंडिंग आती कहाँ से, मार्केट से पैठा, पैसा उठा सकते हैं, गवर्नमेंट से पैसा आ सकता है, मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन से पैसा आ सकता है, ठीक है, and are often supported through government guarantees, ठीक है, गवर्नमेंट की और जो भी इनको पैसा मिलता है उसको उसके पीछे गवर्नमेंट गारंटी प्रोवाइड करती है।
Public finance sorry power finance corporation के बारे में देख लेते हैं। ये इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। New Delhi based power finance corporation जो है ये एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर, ठीक है। इसको 1986 में बनाया गया था और ये leading non banking financial corporation है कंट्री में। इसका मेन एम ये है कि to be the leading institutional partner for power. Power के सेक्टर में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए या एलाइड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए एक ओवरसी और इंडिया की एक वैल्यू चेन डेवलप करवाना इसका मेन पार्ट है, ठीक है। पीएफसी जो है इसको शेड्यूल ए के अंडर महारत्न सीपीएसई का स्टेटस दिया था 2021 में, ठीक है। 2010 में it was classified as an infrastructure finance company by the Reserve Bank of India. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसको इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का स्टेटस भी दिया था 2010 में, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस देने का भी एक, अ, ये फायदा होता है कि मतलब वो ज़्यादा क्वांटम ऑफ लोन्स या ज़्यादा क्वांटम ऑफ मनी को एक्सेस कर सकता है, ठीक है। महारत्न सीपीएसईज है कौन कौन से? Bharat heavy electrical limited BHEL, Bharat BPCL, then coal India limited GAIL, Hindustan petroleum corporation limited IOCL, ठीक है, एनटीपीसी, ओएनजीसी, ठीक है, public, uh, sorry power grid corporation of India limited और steel authority of India limited SAIL. तो आप इनको देख लीजिएगा, ये pdf मैं telegram channel में डाल दूंगी। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है वो है Supreme Court on separate domicile for state. So, uh, ये न्यूज़ आइटम सॉरी हो गई है कवर, है ना। सो नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है ये है GEF small grant programme के बारे में। So ministry of environment forest and climate change ने यूएनडीपी के साथ मिलके और the energy and resource institute TERI के साथ मिलके अभी एक जीईएफ फैसिलिटी लॉन्च की है। जीईएफ स्मॉल ग्रांट प्रोग्राम जो है लॉन्च किया है। अब ये जो जीईएफ स्मॉल ग्रांट प्रोग्राम है, ठीक है, ये फाइनेंशियल और टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा उन प्रोजेक्ट्स को जो स्पेसिफिकली एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के लिए, एनवायरनमेंट को रिस्टोर करने के लिए इन्वॉल्व हैं। स्पेशली उसमें भी क्या है कि एक तो एनवायरनमेंट के प्रोजेक्ट होने चाहिए और स्पेशली उसके साथ साथ ये है कि लोकल पीपल जो है वो इन्वॉल्व होने चाहिए साथ में, ठीक है, while also enhancing the lives of the local communities, ठीक है। तो इसके लिए ये है 2022 में ये सेवेंथ ऑपरेशनल फेज होगा इस प्रोग्राम का। सो, ये जो ग्रांट है अंडर this programme ये उन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को दी जाती हैं जो मतलब जो किसी स्पेसिफिक लैंडस्केप में पर्टिकुलरली काम कर रहे होते हैं एनवायरमेंटल सेक्टर में। इसका मेन एम जो है, अ, कि लोकल कम्युनिटीज़ को हमने डेवलप करना है, लोकल कम्युनिटीज़ की कैपेसिटीज़ को डेवलप करना है और कलेक्टिव एक्शन लेने हैं। लोकल कम्युनिटीज़ और गवर्नमेंट ने मिलकर कलेक्टिव एक्शन लेने हैं एनवायरनमेंट को, अ, एनवायरनमेंट को कंजर्व करने का और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के टारगेट को अचीव करने का, ठीक है। इसका मेजर तीन रीजन्स में फोकस होगा। नॉर्थ ईस्ट में ये फोकस्ड होगा, मतलब नॉर्थ ईस्ट रीजन में इसका फोकस होगा। उसके अलावा सेंट्रल सेमी एरिड रीजन जो है, मतलब छोटा नागपुर क्षेत्र और ये जो सेंट्रल इंडियन रीजन है, ठीक है, महाराष्ट्र, अ, सॉरी महाराष्ट्र बोलिए, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ झारखंड वाला एरिया, और उसके अलावा इंडियन कोस्टल रीजन, ठीक है, जहाँ पे मेनली ट्राइबल कम्युनिटी मिलती भी है, ठीक है, और फॉरेस्ट है basically. So it would promote the participatory monitoring and evaluation at community level. तो कम्युनिटी लेवल पे इसकी मॉनिटरिंग की जाएगी।
ठीक है, अब ये प्रोग्राम जो है इसको 1992 में फर्स्ट टाइम लॉन्च किया गया था रियो अर्थ समिट के अंडर। अर्थ समिट हुई थी 1992 में रियो शहर में, रियो डी जेनेरो शहर में, तो रियो समिट बोला जाता है उसको 1992 वाली, तो उसके अंडर ये फर्स्ट टाइम आइडिया कंसीव हुआ था। ठीक है, it works based on the belief that environment, global environmental solution would remain sustainable. इसका मतलब, इसका मेन टारगेट पता है क्या, एम ये है कि जो ग्लोबल एनवायरमेंटल सोल्यूशन है, जो भी प्रोजेक्ट लगाए जाते हैं वो सिर्फ तभी सक्सेसफुल हो सकते हैं अगर वहाँ की लोकल कम्युनिटी को आप इन्वॉल्व करते हो। ठीक है, ठीक है, अगर लोकल कम्युनिटी मतलब उसमें इन्वॉल्व है then only ये प्रोजेक्ट जो है सक्सेसफुल होंगे। प्रिंसिपल क्या है, think globally and act locally. ठीक है, कि ग्लोबल थिंक आप ग्लोबली करो, ठीक है, मतलब ग्लोबल टेक्नो, मतलब आप ग्लोबल एग्जाम्पल्स को यूज़ करो लेकिन उनको लोकल लेवल पे इंप्लीमेंट किए जाएँ। Think globally and act locally, acting locally. So इसका मेन एम है to create a balance between human requirement, कि ह्यूमन के रिक्वायरमेंट और एनवायरनमेंट के इंपेरेटिव में एक बैलेंस, मतलब कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के थ्रू, ठीक है, ये एक बैलेंस लेके आना है। So grant under this initiative are given to the local citizen, local citizen को ग्रांट दी जाती है सिविल सोसाइटी में से, ठीक है, और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को भी दी जाती हैं, अकेडमिक्स को, साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस को, विमेन ग्रुप को, इंडिजिनस ग्रुप को, तो इनको ग्रांट्स इसके अंडर दी जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है Hughes, and ISRO satellite internet service. तो ह्यूज और इसरो ने, मतलब ये एक यूएस की एक प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, US based Hughes network system, ठीक है, joint venture, not private sorry, एक जॉइंट वेंचर कंपनी है यूएस बेस्ड, ठीक है। सो इसने ये मतलब एच सी आई जो है एक जॉइंट वेंचर कंपनी है Hughes network system and Indian telecom operator Bharti Airtel के बीच में। इसने अभी इसरो के साथ मिलके हाई थ्रूपुट सैटेलाइट के थ्रू ब्रॉडबैंड सर्विस देने का मतलब एक इनिशिएटिव लिया है कि जो एरियाज में वैसे हम ब्रॉड मतलब लाइन के थ्रू, ठीक है, कनेक्टिविटी के थ्रू हम इंटरनेट नहीं भेज सकते, तो उन एरियाज में सैटेलाइट इंटरनेट मतलब हाई थ्रूपुट सैटेलाइट्स के थ्रू इंटरनेट हम प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बहुत सारे ऐसे मिलिट्री के एरियाज होते हैं जिनको वैसे रीच करना मतलब टफ होता है, टफ टेरेन की वजह से, लेकिन उनको सैटेलाइट के थ्रू हम उनको कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। The service would provide satellite internet to promote the parts of India by ISRO using G sat. इसमें जी सेट इलेवन सैटेलाइट इसरो का और जी सेट ट्वेंटी नाइन सैटेलाइट जो है ये यूज़ किए जाएंगे। इसरो ने जी सेट इलेवन और जी सेट ट्वेंटी नाइन दो हज़ार अठारह में लॉन्च किए थे higher bandwidth, higher bandwidth satellite connectivity provide करने के लिए इंडियन क्लाइंट्स को स्पेस एंटरप्राइज में। ठीक है, जी सेट इलेवन जो है ये मतलब fourteen G B P S through satellite network जो है प्रोवाइड कर सकता है। अब ये न्यूली लॉन्च जो H T S broadband service है, इसका मेन एम ये है कि high speed broadband internet connection provide करना है उन एरियाज को जो टेरेस्ट्रियल नेटवर्क्स के थ्रू मैंने आपको बताया कि जो हम ऐसे लाइन बिछा के या फिर कने-, वैसे कनेक्टिविटी की वजह से हम उनको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। पिछले एक साल में high speed internet service provide की गई है टेस्ट मतलब पायलट बेसिस पे जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, जहाँ पे मतलब वैसे टेरेस्ट्री-, टेरेस्ट्रियली, टेरेस्ट्रियली हम कनेक्टिविटी प्रोवाइड नहीं की ज-, कर सकते टेरेन की वजह से, बहुत ज़्यादा मतलब, पहाड़ी इलाका होने की वजह से, ठीक है। The newly launch satellite internet जो है ये हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड प्रोवाइड करेगा और उसके अलावा दो G B per day data भी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम है सिकल सेल एनीमिया के लिए, ठीक है, के बारे में। पिछले तीन साल में एक जीन एडिटिंग टूल आया था क्रिस्पर कैस, क्रिस्पर कैस। इसके लिए दो फेमस साइंटिस्ट केमिस्ट्री में उनको नोबेल प्राइज़ भी, तीन फेमस साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज़ भी मिला था। अब ये जो टेक्निक है ये बहुत ज़्यादा मतलब you know efficient है, एक भी इसका फेलियर का नहीं है, फ्लॉलेस रिजल्ट्स हैं इसके। तो इसको अब यूज़ करना चाहते हैं साइंटिस्ट एक मतलब सिकल सेल एनीमिया के को ठीक करने में। अब इसके लिए फाइव ईयर का एक प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है। सिकल सेल एनीमिया देख लेते हैं क्या है। ये एक group of inherited blood related disorder है, मतलब आरबीसीज का डिसऑर्डर है। नॉर्मली आरबीसीज की एक शेप होती है, मतलब you know oval rounded kind of shape होती है, जिसके चलते वो मतलब मैक्सिमम ऑक्सीजन को ट्रांसफर करते हैं हमारे बॉडी के वेरियस ऑर्गन्स में, ठीक है। लेकिन सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है कि ये जो आरबीसी गोल होता है या फिर ओवल या ऐसी शेप्स होती है ना, ठीक है, इसकी शेप चेंज हो जाती है और ये ऐसे क्रीसेंट या सिक्कल जैसी होती है ना, ठीक है, ऐसी शेप में आ जाता है, जिसकी वजह से ये ऑक्सीजन नहीं कैरी कर पाता है वेरियस बॉडी के ऑर्गन्स में, ठीक है। So healthy blood cell rounded होते हैं, ठीक है, और ये स्मॉल ब्लड वेसल्स के थ्रू जाते जाते मतलब ऑक्सीजन कैरी करते हैं। सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है कि हीमोग्लोबिन जो है अबनॉर्मल होता है, जिसकी वजह से आरबीसीज की शेप चेंज हो जाती है और ये सिकल जैसे हो जाते हैं, ठीक है। और सिकल सेल जो होते हैं ये जल्दी इनकी डेथ हो जाती है। वैसे आरबीसी का लाइफ स्पैन जो होता है 120 डेज का होता है, एक आरबीसी जो है 120 दिन का लाइफ स्पैन होता है, उसके बाद ये स्प्लीन में जाके डिसइंटीग्रेट डिजनरेट हो जाता है। स्प्लीन में मतलब you know graveyard of RBC बोलते हैं, बोन मैरो में इनकी फॉर्मेशन होती है और स्प्लीन में इनकी डेथ होती है, ठीक है, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोलते हैं उसको, तो वहाँ पे इसकी डेथ होती है। लेकिन जो क्रिसेंट शेप वाले हो जाते हैं जिनके अबनॉर्मल हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है, तो वो जो सेल, जो वो आरबीसीज होते हैं ना, इनकी डेथ जल्दी हो जाती है। अब क्या किया जा सकता है इसमें क्रिस्पर कैस से क्या होता है कि जैसे सपोज अब हीमोग्लोबिन में क्या होता है, इसमें पता है क्या होता है कि एक बीटा ग्लोबिन, मतलब थोड़ा सा एडवांस लेवल पे क्या होता है कि एक बीटा ग्लोबिन चेन होती है इसकी हीमोग्लोबिन की, उसकी सिक्स्थ पोजीशन पे ना म्यूटेशन हो जाती है, ठीक है, वेलिन और हिस्टामिन में म्यूटेशन हो जाती है। तो अब ये म्यूटेशन की वजह से, एक म्यूटेशन की वजह से इतनी बड़ी बीमारी हो जाती है। अब क्या किया जा सकता है कि अगर हम जीन एडिटिंग टूल को यूज़ करके ये म्यूटेशन वाले एरिया को काट दें, ठीक है, इस म्यूटेशन वाले एरिया को काट दें और इसकी जगह पे हम नया नया चीज़ डाल दें, मतलब नया जीन डाल दें जिसको हम बाहर लैब में बनाएंगे और नया जीन नॉर्मल जीन डाल दें, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि ये जो आरबीसीज नए बनेंगे ना वो नॉर्मल आरबीसीज बनेंगे, ठीक है। तो यही हमने करना है। क्रिस्पर कैस में आप देखो कि क्रिस्पर कैस में मैं एक बार डायग्राम की हेल्प से आपको बता देती हूँ।
ठीक है, इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक तो कैज नाइन होता है और ये पूरा मैकेनिज्म क्रिस्पर होता है और साथ में ये एक guide D R N, guide R N A होता है और ये स्पेसर सेगमेंट होती है। मतलब इससे पता चलता है कि कहाँ पे जाके, मतलब कहाँ पे आपका फॉल्टी जीन है। तो ये हम डिसाइड कर लेते हैं पहले कि जैसे सिकल सेल के केस में एक पर्टिकुलर छोटा सा सीक्वेंस होता है, ठीक है, डीएनए का, तो उसको हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि यहाँ पे इसके जस्ट साइड में हमें अपना गाइड डीएनए जो है वो, वो मतलब हमने अपना गाइड डीएनए डालना है, ठीक है। अब हम अपना गाइड डीएनए जो है, मतलब एक गाइड डीएनए क्या करता है कि ये इसके साथ कैज नाइन प्रोटीन जो है बाइंड करता है। ये जो डीएनए है गाइड डीएनए, ये आके टारगेटेड, मतलब जो खराब एरिया है, ठीक है, जहाँ पे गलत डीएनए डला हुआ है, गलत म्यूटेशन वाला डीएनए है, म्यूटेटेड डीएनए है, वहाँ पे जाके गाइड डीएनए अटैच हो जाएगा। गाइड डीएनए के साथ लगा हुआ है कैस प्रोटीन, कैस प्रोटीन भी वहाँ पे बाइंड हो जाएगा। अब कैस प्रोटीन क्या करेगा कि वो टारगेट को आइडेंटिफाई करके वहाँ पे निक्स लगा देगा, कट लगा देगा, ठीक है, उसने कट लगा दिया, ठीक है। अब कट की जगह पे हम वहाँ पे, मतलब वहाँ से जो डीएनए गया वहाँ पे उस जगह पे हम अपना प्रोग्राम्ड डीएनए, मतलब सही वाला डीएनए जो हमने बाहर लैब में बनाया है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। सो ये हम करेंगे यहाँ पे, ठीक है। सो फाइनली उसको बाद में अटैच कर दिया जाएगा और ये हमारा सही वाला अच्छा वाला मतलब you know एक कंप्लीट सेट बन गया, ठीक है। अब ये जो टेक्नोलॉजी है ये साइंटिस्ट को हेल्प करती है एडिट करने के लिए, ठीक है, जीनोम को एडिट किया जाएगा। और इसमें एमानुअल शैरपेंटियर, ठीक है, फ्रांस के थे, जेनिफर डॉडना यूएस, ठीक है, इन दोनों को नोबेल प्राइज मिला था केमिस्ट्री में। मॉलिक्यूलर सीजर बोलते हैं क्रिस्पर कैस को, ठीक है। सो इससे इनको नोबेल प्राइज मिला था और ये एक इंपॉर्टेंट और रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है, ठीक है। Next news item world ozone day के बारे में है। वर्ल्ड ओजोन डे 16 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। वर्ल्ड ओजोन डे 2022 वाला जो था, इसका टारगेट था, मतलब इसकी थीम क्या थी कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल एट 35, कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को 35 साल हो गए हैं, ठीक है, global cooperation protecting life on earth. So background जो है इसमें 1994 में U N G A, United Nation General Assembly में ने पहली बार ये बोला था कि हम 16 सितंबर को वर्ल्ड ओजोन डे सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। So for preservation of ozone layer. So ये डे जो है ये बेसिकली वैसे तो कोमेमोरेट करता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को। इस दिन 16 सितंबर 1987 को, ठीक है, 16 सितंबर 1987 को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो साइन की गई थी और 1994 में यूएनजीए ने बोला था इसको वर्ल्ड ओजोन डे सेलिब्रेट करेंगे। ये ट्रोपोस्फियर है, यहाँ पे ये मतलब you know ये ट्रोपोस्फियर है, उसके ऊपर ये स्ट्रेटोस्फियर वाला एरिया है और स्ट्रेटोस्फियर के ऐसे बेस के ऊपर यहाँ पे ये ओजोन होती है, ये ओजोन लेयर होती है, ठीक है। तो इसकी तीन मेन प्रोटोकॉल्स हैं। पहले वियना कन्वेंशन है, ठीक है, प्रोटेक्शन ऑफ ओजोन लेयर के लिए 1985 में बनाई गई थी।
इसमें 197 कंट्रीज ने इसको रेटिफाई किया गया है। ये फाउंडेशनल एक बेसिक वो था, सबसे पहला अटेम्प्ट था इंटरनेशनल लेवल पे ओजोन लेयर को प्रिजर्व करने के लिए। लेकिन इसके अंडर कोई भी लीगली बाइंडिंग रिडक्शन टारगेट नहीं दिए गए थे कि आपको इतना करना ही करना है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को रिमूव करने के लिए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सीज बोलते हैं, मतलब ऐसे कंपाउंड्स को जो ओजोन की डिप्लीशन करते हैं। उसके बाद मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन की गई थी। ये प्रोटोकॉल है टू वियना कन्वेंशन, ठीक है। वियना कन्वेंशन के बाद 89 में हुई थी, 197 कंट्रीज ने इसको रेटिफाई किया था और ये एक लीगली बाइंडिंग सिस्टम है, ठीक है। इसके अंडर मतलब क्या था कि कंट्रीज को टारगेट दिए गए थे कि उनको क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को फेज आउट करना है अपनी कंट्री में से, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स को, एच एफ सीज को करना है, ठीक है। इसके अंडर देखो याद रखना कि एच एफ सीज जो है इंक्लूड किए गए हैं। एच एफ सीज वैसे डायरेक्टली ओजोन को हार्म नहीं करते, लेकिन ये एक ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है, किगाली एग्रीमेंट के अंडर, तो ये भी इसमें इंक्लूड किए गए हैं। उसके अलावा नेक्स्ट किगाली एग्रीमेंट है। किगाली एग्रीमेंट जो है वो प्रोटोकॉल है टू मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है, ये इसके बाद हुआ था, ठीक है। ये 1987 में जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुई थी उसमें इसने कुछ चेंजेस इन्वॉल्व किए थे, ठीक है। इसमें क्या था कि पेनल्टीज दी जाएंगी, ये बाइंडिंग नहीं थी, फिर ये बाइंडिंग हुई और इसमें क्या किया कि बाइंडिंग तो कर दिया लेकिन कोई पेनल्टीज नहीं थी। लेकिन यहाँ पे क्या क्या ऐड किया गया कि अगर कोई कंट्री नॉन कंप्लायंस करती है तो उसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी, ठीक है। सो डेवलप्ड कंट्री जो है वो फाइनेंशियल सपोर्ट भी देंगी डेवलपिंग कंट्रीज को। किगाली एग्रीमेंट के अंडर 197 कंट्रीज हैं, ठीक है, इंडिया भी इसमें है, and have consented to decrease कि हम हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स के उसको डिक्रीज करेंगे यूज़ को, ठीक है, रफली 85%, ठीक है, बाय 2045 तक हम 85% कम कर देंगे। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है कि एक लार्जेस्ट हड़प्पन कल्चर का एक लार्जेस्ट म्यूजियम बनाया जा रहा है। ये कहाँ बना रहे हैं? राखीगढ़ी में। राखीगढ़ी हिसार डिस्ट्रिक्ट ऑफ हरियाणा के पास है। ये 5000 साल पुरानी इंडस वैली सिविलाइजेशन के आर्टिफैक्ट्स को दिखाएगा, ठीक है। विलेज राखीगढ़ी जो है ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट है। Two twenty six hundred B C से नाइनटीन हंड्रेड बी सी तक का इसका अप्रॉक्सीमेट टाइम पीरियड बताया जाता है। हरियाणा जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट म्यूजियम को आ, मतलब you know कि होस्ट करेगा, ठीक है, हड़प्पन सिविलाइजेशन के लिए जो बन रहा है, ठीक है। और दो विलेजेस हैं, राखी खास और राखी शाहपुर, जहाँ पे आर्कियोलॉजिकल रेलिक्स अभी भी प्रेजेंट है राखीगढ़ी के। मतलब यहाँ पे राखीगढ़ी के पुरानी जो राखीगढ़ी हुआ करती थी हड़प्पन टाइम्स में, तो उसके दो रेलिक्स हैं यहाँ पे। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने मतलब started removing a village foundation for the first time in 1963, ठीक है। तो तब उन्होंने देखना इसको फाइनली शुरू किया था। उसके अलावा राखीगढ़ी की लोकेशन देख लो, ये राखीगढ़ी है, ये हरियाणा हिसार में। ये कालीबंगा जो है यह हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान के पास है, हड़प्पा साहिवाल के पास है, मोहनजोदाड़ो सिंध के पास है, ठीक है, धोलावीरा भुज के पास है। ये पहले भी मैंने शेयर किया है सेम, सेम, सेम डायग्राम।
मैप, और लोथल जो है वो अहमदाबाद के पास है, ठीक है। राखीगढ़ी जो है लार्जेस्ट हड़प्पन साइट है इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे, ठीक है। ये हिसार डिस्ट्रिक्ट में है और घग्गर हाकड़ा रिवर प्लेन्स में है। इसको एक्सकेवेट किया था अमरिंदर नाथ ने, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के मेंबर थे, ठीक है। उसके अलावा वसंत शिंदे और इसकी टीम ने ये फाइंड आउट किया था कि ये मतलब one of the largest site है, मतलब मोहनजोदड़ो से भी, मतलब पहले मोहनजोदड़ो हाई लार्जेस्ट थी, ठीक है, was considered to be largest Harappan site until professor Vasant Shinde ने इसको आइडेंटिफाई करके लार्जेस्ट बताया था। फाइंडिंग्स कम कंफर्म करती है कि यहाँ पे early phase of Harappan period भी है और मैच्योर फेज ऑफ हड़प्पन भी है, ठीक है। तो ये साइट जो है पाँच हज़ार साल पुरानी है, ठीक है। एक important find from this site is that cylindrical seal, यहाँ पे सिलेंड्रिकल सील मिलती है जिसमें पांच हड़प्पन कैरेक्टर हैं on one side and a symbol of alligator on the other. याद रखना कि बेसिक जो सील है ना उसमें अलग मोटिव्स हैं, लेकिन ये जो सिलेंड्रिकल सील है ना, ठीक है, इसमें एलिगेटर का मोटिव बना हुआ है। Rakhigarhi gives the first ever evidence of double burial, तो यहाँ पे डबल बरियल की दो लोगों को इकट्ठा दफनाया गया है डेथ के बाद या, ठीक है, क्योंकि लोगों, दो लोगों के इकट्ठे स्केलेटन्स मिले हैं, एक थर्टी एट ईयर का मेल है और एक ट्वेंटी फाइव ईयर्स की फीमेल का है, ठीक है। ये लास्ट न्यूज़ आइटम है शून्य के बारे में। नीति आयोग ने रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूशन के साथ मिलकर अभी एक शून्य लॉन्च किया है, an initiative to promote zero pollution delivery. Zero pollution delivery करनी है, कैसे की जाएगी? अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बूस्ट दिया जाएगा। सो ये ईयर जो है ये फर्स्ट एनिवर्सरी है इस कैंपेन की। कैंपेन में है क्या, मतलब शून्य कैंपेन लॉन्च की थी रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूशन की, इसकी पहली एनिवर्सरी की गई है इस साल, ठीक है। तो इसमें क्या है कि एडॉप्शन ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल करना है अर्बन डिलीवरी सेगमेंट्स में, ठीक है, और कंज्यूमर अवेयरनेस भी इंक्रीज करनी है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बताना है, ठीक है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में के बारे में, और ज़ीरो पोल्यूशन करते हैं वो ये सब, ठीक है। उसके अलावा as a part of the campaign corporate branding इसमें इन्वॉल्व होगी, सर्टिफिकेशन प्रोग्राम दिए जाएंगे, ठीक है, ताकि जो भी इंडस्ट्रीज एफर्ट कर रही हैं मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल में ट्रांजिशन करने के लिए, तो उन उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए एक online tracking platform will share the campaign's impact through data such as vehicle kilometre electrified, carbon saving, तो ये सारी चीज़ों को ट्रैक भी किया जाएगा। ये था इस न्यूज़ आइटम के बारे में। Thank you so much, I hope you people liked it. Please share it with your friends and subscribe to the channel and also join the Telegram group. Telegram group को भी ज्वाइन कीजिए, टेली यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, इसको दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, और इसका जो pdf है उसको मैं telegram channel में डाल दूंगी। और अगर आपको कुछ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं upsc या फिर किसी भी स्टेट एग्जाम के से रिलेटेड, ठीक है, इस करंट अफेयर के रिलेटेड या फिर इन जनरल स्टैटिक टॉपिक्स के लिए, तो वो भी telegram channel पे डाले जाते हैं। प्लीज़ ज्वाइन कीजिए। Thank you so much.